दुनिया की सबसे उँची परवत चोटी कौन सी है? बड़ा आसान सा सवाल है हर कोई जानता है कि दुनिया की सबसे उँची चोटी का नाम माउंट एवरेस्ट है दरसल ये उन बेसिक सवालों में से एक है जो हमें बज़पन से ही रटाए जाते है आप मेंसे बहुत से लोग ये भी जानते होंगे कि माउंट एवरिस्ट का नाम एक अंग्रेज अधिकारी सर जोर्ज एवरिस्ट के नाम पर रखा गया था लेकिन जो आप में से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे वो यह है कि जिन सर जोर्ज एवरेस्ट के नाम पर माउंट एवरेस्ट का नाम रखा गया उन्होंने न तो कभी माउंट एवरेस्ट की उंचाई मापी और नहीं वे कभी अपने जीवन में माउंट एवरेस्ट के आसपास भी फटके जी हां बलकि आपको और भी सोख़द आश्यर होगा जब आप ये जानेगे कि एवरेस्ट की उचाई नापने वाला शक्स कोई ब्रिटिस नहीं बलकि एक भारतिय गड़ितग्य था और इस भारतिय का नाम था राधानात सिकदर क्या आपने ये नाम पहले कभी सुना है शायद नहीं हम मैंसे बहुतों नहीं सुना होगा क्योंकि हम जो इतिहास पढ़ते हैं वो ज्यादे तर वही है जो अंग्रेज या विदेशी इतिहासकार हमारे लिए छोड़ गए है राधानात सिकदर भारत की उन अनेकों अल्पग्यात महान विभूतियों मेंसे एक है जिन्हें इतिहास में वह इस्थान नहीं मिला जो मिलना चाहिए था जहां तक जॉर्ज एवरेस्ट के माउंट एवरेस्ट से सम्बंद का प्रशन है तो ये कहना गलत नहीं होगा कि उनके जीवन की सबसे बड़ी उपलब्दी यही थी कि उन्होंने राधानात सिकदर को खोज निकाला था दरसल 19-20 सदी की शुरुवात में अंग्रेजों ने भारत का मानचित्र तयार करने के उद्देश से पूरे देश का एक त्रिकोन मिती सर्वेक्षन का प्रोजेक्ट आरम किया था इसी प्रोजेक्ट के तहट सन 1830 में सर जॉर्ज एवरेश नाम का एक अंग्रेज अधिकारी सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया बनकर भारत आया भारत आने के बाद जॉर्ज एवरेश ने एक ऐसे व्यक्ति की खोज शुरू की जो स्फेरिकल टेग्नोमेटरी में विशे सग्य हो तब उनके एक सिप्षक मित्र ने उन्हें कोल काता के एक योबा च्छात्र राधानाथ सिकदर का नाम सुजाया जिसने अपनी गणती प्रतिवा से अपने सिप्षकों को कायल कर रखा था फृर क्या था? सर जोर्ज एवरिस्ट ने राधानाथ सिखदर को अपने विभाग में कम्प्यूटर के पदपर नौकरी पर रख लिया उस समय आज की तरह कम्प्यूटिंग का काम कम्प्यूटर मशीनों से नहीं बलकि इनसान कम्प्यूटरों से कराय जाता था जो काग्यों पर प्राप्त डेटा को कम्प्यूट करते थे राधानाथ सिखदर बेहत मेहनती और प्रतिवाशाली इनसान थे जिसके कारण सर्थ जॉर्ज एवरिस्ट उनसे काफी प्रभावित रहते थे फिर आया साल 1843 जब जोर्ज एवरिस्ट रेटायर हो गए और उनके स्थान पर नए सर्वेयर जनरल बने कर्नल एंड्रियू स्कॉर्ट वाव अब ध्यान रहे अब तक माउंट एवरिस्ट जिसे उस समय पीक एक्सवी के नाम से जाना जाता था कि उंचाई नापने का काम शुरू नहीं हुआ था ये तो कर्नल एंड्रू स्कॉर्ट वा थे जिन्होंने राधानाथ को पीक एक्सवी की उंचाई मापने का काम सौपा राधानाथ अपने काम में जी जान से लग गए और सालों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर 1852 में पीक एक्सवी की उंचाई बतान गोशना नहीं की गई क्योंकि राधानाथ अपनी हर गणना से हर तरह से संतुष्ट होना चाते थे सभी आंकडे एक बार फिर से जाचे गए और आखिरकार 1856 में जब पूरी तरह संतुष्ट हो गए तब इस बात की आधिकारिक गोशना की गई कि पीक एक्सवी ही दुनिय का सबसे उच्या परवत सिकर माना जाता था खैर अब बारी आई पीक एक्सवी का नाम रखने की अगर भारत उस समय आजाध होता तो बहुत संबब था कि उसका नाम माउंट सिकदर या माउंट राधानाथ रखा गया होता लेकिन उस समय तो हुकूमत अंग्रेजों की थी तो करनल एंड्रिव स्कॉर्ट वा ने उस चोटी के लिए नाम चुना माउंट एवरेस्ट यह नाम उनी सर जोर्ज एवरेस्ट के नाम पर था जो करनल एंड्रिव स्कॉर्ट वा के पूर्व भारत के सर्वेर जंदल हुआ करते थे तो इस तरह एक प्रतिवासाली और परिश्रमी भारती गड़ तक जिसकी शोहरत पूरी दुनिया में होनी चाहिए थी जो अपने काम के प्रती इतना समर्फित था कि उसने आज इवन विवाह नहीं किया उसके योगदान को बड़ी आसानी से भुला दिया गया लेकिन उस समय तो जो हुआ सो हुआ शासन अंग्रेजों का था और हम ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते थे परन्तो दुख की बात तो ये है कि आज इतने सालों के बाद भी जब भारत आजाद हो चुका है हम मैंसे ज़्यादा तर भारती अपने ही देश के इस महान गड़तगे का नाम तक नहीं जानते है क्या आपको नहीं लगता कि हमें अपने बच्चों को इतिहास के इन भूले बिस्रे नायकों के बारे में बताना चाहिए क्या ये अच्छा नहीं होगा कि हम जब भी किसी बच्चे को माउंट एवरिस्ट के बारे में बताएं तो उसे साथ ही साथ राधानाथ सिक्दर के बारे में भी बताएं अपने विचार कमेंट में जरूर बताईएगा जल्दी हाजिर होते हैं आपके समच से एक नई जानकारी लेकर ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए धन्यवाद जै हिंद जै भारत